सब के भूई शुनेवाजी है रोसी इसकी गुलाम नभी आजाज जी माननिये चेर्मिन सर सराप ने माननिये परधान मंत्री जी ने माननिये डिप्टी चेर्मिन साब ने और मेरे जितने भी यहां साथी है उस तरफ के या इस तरफ के सताधारी पार्टी के या विपक्ष और विशेश रूप से आपने और माननिये परधान मंत्री जी ने जिस तरह से भाविक हो करें मेरे बारे में कुछ शब्द बताए मैं बड़ी सोच में पढ़ गया कि क्या को हूँ गया मैं इन इकताली स बरसों में जो मेरा लिजिसलेटिव केरियर रहा अठाई साल इस हाउस में दस साल लोकसमा में तीन साल जमु किशमीर की असमली में तो ये कहूंगा कि महराश से जीत क्या कि मैं कभी इधर से निकला, इधर डूबा, इधर डूबा, उधर निकला, उधर डूबा, इधर निकला ये मेरा जीवन ऐसे ही रहा और संगर्श का जमाना रहा और मैं आज बहुत सारी चीजों को छोटा करने के लिए कुछ शेरों में खत्म करते हैं शायर जो होते हैं, उनमें एक बड़ी ताकत होती उनके शेरों में कि हम लोग अगर दस घंटे का भाशन दें, तो वो दिव शेरों में खत्म कर देते हैं उसके तो मैं उसका फाइदा उठा रहा हैं चाहता हूँ वरना अगर मैं इतने एक ताली साल के इस आनभाव को अगर कहना चाहूंगा तो बहुत समय लगएगा कई हफते महीं लगेंगे लेकिन शुरू में करूंगा जिस बाद से मैंने पुलिटिकल केरियर शुरू किया है स्टूडिल लाइफ और कश्मीर में जमू कश्मीर में मेरा हाला मैं जमू से हूँ लेकिन मेरा डिस्टिक्ट में शमसेर सिंग जी जानते हैं मजली में मेजारिटी डिस्टिक्ट उसका असर कश्मीर का ज्यादा होता है यमू का कम असर पढ़ता विश्ए सुरूब से मुसलिम जब और उसके बाद कालेज और यूनिवरिस्टिकल तो मैं कश्मीर वही पढ़ा और गांदी को पढ़ता था मैं नहरों को पढ़ता था, मौलाना अजाद को पढ़ता था इन तीन की तो जो मैंने सीखा है देश बक्ती का स्कूल से लिए कर और वो देश बक्ती आज उन नौजवानों के नजर में जो सियाचेंड में है जो जम्मू कश्मीर में कई दश्कूं से है थंड में है, बर्क में है उनके नाम से शुरू करता हूँ न खून की मांग है इस देश की रक्षा के लिए खून की मांग है इस देश की रक्षा के लिए मेरे नजदी की कुर्बानी बहुत छोटी है दे दो ये ये मेरे मन में बच्च्वन से और स्कूल से ये बात रही और जब मैं कश्मीर के सबसे बड़े कॉलिज S.P. कॉलिज सिरी परताब कॉलिज में पढ़ता था मुझे याद है वहां 14 अगस्त भी मनाया जाता था और 15 अगस्त भी मनाया जाता था हमारे कॉलिज में और 14 अगस्त भी आप जानते हैं किसके लिए मनाया जाता है और मिजर्टी उनकी थी जो 14 अगस्त उनकी थी और बहुत कम आइनार्टी थी दरजंद के अंदर जिसमें मैं भी था और मेरे दोस्त थे जो 15 अगस्त में स्टाफ के और प्रिंसिपल के साथ रहने थे और उसके बाद हम एक हफ़ता कालिज नहीं जाते थे क्योंकि फिटाई होती है तो उस वकत से निकल कर हम इस सोच के आए हैं जिस सोच में आज हम सब है और मुझे खुशी है इस बात की कि इस सोच को बहुत सारी लोगों नहीं और मैं बढ़ाई देता हूं दूसरी पार्टी इसको भी वहां नेशन कांफेंस हो पीडिपी हो बीजेपी तो शुरू से ही कौमी धारा की नेश पॉलिटिक समय थी वो भी आइस्ता आइस्ता बड़े पैमाने पे आए और कश्मीर आगे बढ़ा मेरी हमेशा यह सोच रही कि हम बड़े खुश किस्मत हैं जन्नत हिंदुस्तान ही मैं तो आजादी के बाद पैदा हुआ लेकिन आज गूगल के जरी और मैं पढ़ता हूं देखता हूं सुनता हूं यूट्यूब के जरी पढ़ता हूं में उन खुश किस्मत लोगों मे हूँ हूं जो पाकिस्तान कभी दी गया लकिन जब मैं पढ़ता हूं कि वहां किस थरा के हालात हैं पाकिस्तान के अंदर तो मुझे गорow मैसूस होता है मुझे फकर पैसूस होता है कि हम हिंदुस्तानी मुसल्मान है और बलके अगर मैं आज कहूंगा विश्व में किसी मुसल्मान को अगर गौरा होना चाहिए वो हिंदुस्तान के मुसल्मान को गौरा होना चाहिए हम नहीं पेशले 30-35 सालों से अफगानिस्तान से लेकर इराक से लेकर और कुछ सालों पहले से देखे किस तरह से मुसल्म देश खत्म हो जा रहे हैं एक दूसरे के अंदर हो एक दूसरे से लड़ाई करते हुए वहां हिंदू तो नहीं है वहां कोई क्रिशन तो नहीं है नहीं वहां दूसरा तो नहीं है जो लडाई कर रहा आपस में लडाई कर रहा है और जो कल्चर है हमदर तो लोग पाकिस्तान के बाहत है सुनने में आया है मैं कभी गया नहीं है लेकिन जो समाज में बुराईया है दूसरे मुलक के बारे मैं नहीं कहना चाहिए लेकिन हम गौरों से ये कह सकते हैं कि हमारे मुसल्मानों में वो बराईयां खुदा न करे कि कभी भी लाए आज हम गौरों से ये कह सकते हैं लेकिन यहां मजर्टी कम्मुनिटी को भी दो कदम आगे बढ़ने की जरूत तब ही मिज़ारिटी कमुनिटी दस कदम आगे बढ़ी मेरी हमेशा यह सोच चरहेगी पदानी शमशेर शिंग जी ने मेरी कश्मीर की चीफ नसर बनने के बाद पहली पबलिक मिटिंग के बारे में कभी सुना है के नहीं मैं जब सीम बना तो पहली पबलिक मिटिंग सीम के तोर पे आपको आश्चर होगा कहां ली होगी वो मैंने सोपर में ले जहां के सोपर में कोई कई दश्कूं से पबलिक मिटिंग कोई कर नहीं सकता आज में नहीं कर सकता शेहर में तो नहीं की लेकिन उसी कांशुंसी में की जहां गिलानी साहब में है जो गिलानी साहब वहां से तीन दफ़ाए में ले चुनकिया और उस पब्लिक मेटिंग में मैंने क्या कहा था कि मेरी सरकार जमो कश्मीर के लोगों की सरकार हो और अगर मेरी सरकार का कोई मंत्री धर्म की बनियाद पर मथजब की बनियाद पर और पार्टी की बनियाद पर इंसाफ करेगा तो मुझे शर्म आएगी कि ऐसा मंत्री या ऐसा अफसर मेरे साथ काम करा तो मैं उसी सोच का हूँ कि जहां भी जाएं मुझे प्यार बिला लो बहुत प्यार बिला आन्शर्मा जी ने जैसे बताया शर्ट जी ने जैसे बताया कि तू बहुत अरसे से जानता मुझे सोबहा के मिला और उसके लिए में बदfight ही देना चाहता हु और धनिवाद करता हूँ आज वो जिन्दा नहीं इंडरा गांधी जी का संजे गांधी जी का जिन की वज़ा से मैं यहां पहुंचा और फिर काम करने का आवसर मझे तक्रीबन पांच अधख्शूं के साथ मिला और चार या पांच प्राइमिंस्रों के साथ मंतरी मंदल में क 36 यूटीज और स्टेटों का इंचार्ज करने का आवसर मिला तो आज मेरे दोस्त भाई बहने मैं यह कह सकता हूं के इंडुमान से लेकर और लक्षदीब तक और किश्मीर से लेकर कनिया कुमारी तक सिक्म से लेकर गुजरात तक यह बहुत एक चीज़ कमाई तक बहुत वो हिंद्रा जी के वक्त में मिला राजी जी के वक्त मिला सोनिया गांदी जी के वक्त में वो आवसर उन्होंने मुझे पराप्त कराया राहुद गांदी जी के वक्त में और मुझे शायद बहुत सारे कम लोगों को यह आवसर पराप्त हुआ होगा कि जो अपनी उमर से द में जोती बसो जी थे करना निधी जी थे जैलिलता जी के साथ मैंने डाइंस किया करना करण जी थे चंदर शेकर जी ते देवी लाल जी ते मलाइम सिंग यदो जी थे परकाष सिंग बादल जी से अलाइंस दो नहीं किया लेकिन कई चीज़ें जब मैं मिनिस्टर अफ स्टेट हॉम था तब कई मिटिंगें हुई में जब देखता था इंप्लिमेंटेशन आफ पंजाब अकार्ड इस्वाम अकार्ड ये देखता था आएक इगुजराज साभ से सुब्सोर्ण जी से स्वाब तंगल से मुपनार से से फारुग साभ से मुफनिश साभ से ये सब लों के साथ की दफार और्यों यही वज़ा है कि यहां भी उसी तरह से मैंने चला है तीन प्राइमिनिस्टों के साथ मैं पार्लिमेंटरी अफियर्स मिनिस्टर रहा मैं उस बात को भूल नहीं सकता कि इंद्रा जी फोतेदार जी और हमें बताती थी फोतेदार जी पोलिटिकल सेकरेटरि थे, मैं यूट काउंगरेस का प्रेजिरीन था कहां जरा अटल जी से भी संपर्ग में रहा करो बीजे पी नहीं उन्हों ने कहां, अटल जी से संपर्ग में रहा करो तो वो इस सोच कि थी बाद मेर राजीव जी जब प्राइमिस्टर बने तो उन्हें कहा भाई अब विपक्ष की जो लोग है उनके पास तो दो अमेले हैं एमपी हैं हमारा इतना बहुमत उनको भी तो अपनी कांस्यूंसी का काम करना होता होगा उनसे भी जड़ा पूछा करो जब पार्लिमेंटरी अफेर्स मेरिमिस्टर बना मैं उनके वक्त बहराज़ गुआ लिए तो फिर एक दफ़ा फिर याद दिलाए कि आप बहुत सारी काम अपनी पार्टी के कराते हों कि पक्षके भी कुछ करते हो मैंने कहां मैं बिलकुल उनक पांच साल एकानवे से चानवे तक मैं पार्लिमेंटरी अफेर्स मिनिस्टर रहा और भी पॉर्टफोलियो थे मेरे पांच और अटल जी विपक्ष के नीता रहे हमारे पास बहुमत नहीं था और अलाइंस भी नहीं था माइनाटी गामट था और उस माइनाटी गामट में अटल जी विहारी अटल विहारी जी वाजपाई जी विपक्ष के नीता हो यह हाउस चलाना कितना आसान मुश्कुल हो सकता लेकिन मैं कहूंगा कि सबसे आसान हाउस चलाना उन पांच साल में मुझे अटल जी की लेडर्शिप हो और उन से सीखा मैं कि किस तरह से हल निकाल जा सकता विपक्ष की भी बात रहे और सरकार की भी बात रहे। मैंने अपने लोपी के जमाने में ये कोशिश Laut कि हम यहां आए हैं लोगों ने हमको चुना है कानून बनाने के लिए लोगों हमें चुना है कि यह मस्नूं का समधान निकालने के लिए हाल निकालने के लिए उनकी मुश्किलात उनके लिए रोज़गार पैदा करना, एमप्लाइमेंट करना, डिवल्पमेंट करना, विकास करना, सडकें, नहरें, स्कूल, कॉलेज, हस्टाल बिनाना, बिजली पैदावार करना तो अगर हम हर वकत ये आपस में ही लड़ते रहे जगडते रहे और वो कानून पास नहीं होंगे तो लोग का विश्वास हमसे उड़ जाए इसलिए जब भी हम मैं अपने साथियों को भी समझाता था कि इसको मिक्स करो एक आद दिन विरोध दिखाओ एक आद दिन जगड़ा करो और बाकी दिन डिसकेशन करें ये मैंने हमेशा प्रियास के आपने मैं धनिवाद करता हूं मारे उस तरफ के भी साथियों को जिन्होंने और इस तरफ के सभी लीडरों को जिन्होंने उस प्रियास में पूरा अपना सहयोग दिया मैं अपनी बात गरह मंतरीजीं को statement देना था मैं उनका धनिबात करता हूँ और सबसे जधा धनिबात मैं प्राइमिस्ट करता हूँ कि आपने सबको सुना आपने इतना समय दो घंटे से जज़ादा यहां समय दिया आप बहुत बहुत होए और सच है हकीकत अगर सच बताएं सर मेरे माता पिता की जब ड़त हुई मेरे आँखों से आंसों निकले लेकिन मैं चिला के रो नहीं पाए मैंने जिन्दगी में सिर्फ चिला के रोया और जब रोता है इनसान तो वो कोई चिला के रोने के लिए तो आपको आर्टिफिशल होने की जरुत नहीं वो थी पहली संजे गांदी की मौत इंडरा गांदी की मौत राजीव गांदी की मौत अलग अलग जगा थी क्योंकि तीनों मौते अचानक होगी थी शायद अगर नैचरल मौत होती तो वो चीख नहीं निकिलती और चौती थी जब सुपर सोनामी आ गया था उडिसा में नाइंटीनाई मैं हॉस्पिटल गया अपने पिता जी को दिखाने के लिए और उन्हें कहा कि इनको गेलेपिंग कैंसर है मौझे तब तक ये गेलेपिंग कैंसर का नहीं मैं पूछा इसका क्या मतलब हुआ कि जोग्राफिकर रिशो से बढ़ता है दो का चार चार का आठ आठ का सोला सोलां का चौसर जो बढ़ जाता है और इसकी अपर लिमिट है एकीज दिन तो एकीज दिन आप कहीं मत जाओ दोपहर को मैं ये लेके आया और सुबा हमने प्रोग्राम बनाये कहीं जाने का इनको गुमाएंगे मिसित गांदी का शाम को फोन आया कि वहाँ साइकलोन है कोई दूसरे जनल सेकरिटरी है वो जाना नहीं चाहते हैं और तुम ही जा सकते हो अब मैं उनको कहता कि मैं अगर मेरे डॉक्टर ने ये कहा है तो कहेंगी बाहना कर रहा तो मैं अपने पीता जी को छोड़ कर मैंनका दो दिन में वापस आऊ गुजरात के ये उडिसा के डूंग के लिए एक नई बात करता हूँ क्योंकि इसका लुलू इसका गवा था वो इस दुनिया में नहीं रहा अमेरे कांग्रिस का यंग लीडर था ये उस बहुत हाऊसोल्ड है ने में है आज भी उडिसा जब एरपोर्ट पे पहुंचा तो एक हजार आदमी था लड़के लड़के तो कहा सर पैदल चलना है कि होंके सारे पेड जो हैं शहर पानी में है और सारे पेड सडकूं पर है तो ये दस बारा किलोमिटर पैदल चलना हूँ चले हम तो सबसे बड़ा काम क्या था पहला और मिनिस्टर कोई नहीं चीफ मिनिस्टर भागे थे मिनिस्टर भागे थे कोई administration को दुकाने तोड कर मैंने उनकी लिस बनाई पुलीस की मदद से कि उनको ऐसे देंगे बात हमने है फ्यार लिए जंगल काटने के तीन रातें और तीन दिन और अटल जी से जाते हैं मैंने फॉन किसम पर किया अटल जी प्राहिमिस्ट कि ये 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 इस्तिती है और हम समंदर तक पहुंचा है तीन रात और तीन दिन हम तकरिवन एक हजार लड़के यूथ कॉंगरिस के मैंने लगाए काटने में और सड़क फिर पीम को फोन किया फिर वो हैली काप्र से आये फिर उनसे राशन मंगा फिर उसके बाद मैंने सोनिया गांदी जी को कहा और वहां में रुया जब मैंने लाशें देखी सेंकडू लाशें तैर रही थी तैर रही थी जब हम समंदर के किनारे तक पहुंचिए वहां में चला के रुया वो चौथी दफ़ा था और पांचवी दफ़ा जिसका उलीक मानिये परदान मंतरी जे ने किया और भावक हुए मैं 2005 में जब चीफ इनसर बनाने अमर में और मैं में जब दर्बार कश्मीर में खुला तो मेरा स्वागत गुजरात के मेरे भाईयों और बेहनों की कुर्बानी से हुआ मैं अभी दो ही दिन पहले पहुँचा था तो वहां स्वागत करने का मिलिटन्ड का यही तरीका था कि आप हतिया करो गरीबों की तो वही स्वागत होता उसका मतलब था कि हम हैं इस गलत पहमी में न रहना निशाद बाग जो के राजभावन के साथ वहां बस से उस पे लिखा था गुजरात की बस उसमें हमारे तकरिमन चालीस पचास गुजरात के हमारे भाई बहने ट्यूरिस्ट उस पे उन्होंने गरनेट लगा है और मेरे खाल में दरजन से ज़्यादा लोग वहीं अताहत हो गए और कई जखमी हो गए मैं फोरण तुरण जगा पे पहुँचा लेकिन तब तक पुलीस ने वो हटा दिया था फिर मैं जैसे मानी परधान मंतरी जी इन्होंने भी डिफेंसमेंस से बात की मैंने परधान मंतरी जी से बात की जहाज आया मी-8 उनको लेने के लिए लेकिन जब मैं एरपोर्ट पे पहुँचा तो जाहिर है स्क्योर्टी वाले कहते हैं कि सिम आ रहे हैं सिम आ रहे हैं एरपोर्ट पे ये सब जाने के लिए त्यार थे हमारे जकमी भाई छोटे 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 बच्चे तो जब मैं एरपोर्ट पे पहुंचा तो इन बच्चों ने जिसका किसी का पिता मर गया था किसी की मा मर गई थी वो रोते रोते मेरे टांगों से जब लिपड़ गए तो मैं जूर से मेरी आवाजे निकल गई एक खुदा ये क्या तुम ने किया मैं कैसे जवाब दो इन बच्चों को मैं कीसे जवाब दो उन बहनू को जो यहांत तफरी के लिए आए थे सेर के लिए आए थे और आज मैं ल combines लाशें लेकर इनके हवाले कर रहा हूँ उनके मता पिता के तो ये बाव होने की जुरूरी बात है आज हम ये ल्ला से बगवान से यही दौा करते है कि इस देश से मिलिटिंसी खत्म हो जाए इस देश से आतिंग बात खत्म हो जाए हजारों हमारे स्क्यूर्टी फोर्सिस के आर्मी के पेरा मिल्ट्री फोर्सिस के प्लीस के जवार मारे गए सिविलियन कई क्रास फाइरिंग में मारे गए हजारों हमारी बेटियां और माएं आज बेवा शायद उनका पती किसी का मिलिटंड भी कई होंके मिलिटन्ड होंगे कई क्रास फाइरिंग कुश्मीर के हालाथ ठीक हो जाएं मैं इस से पहले कि कुछ अशार बोलूँ पहले मैंने अपनी फोजियों के नाम अदा था लेकिन ये शेर मैं बोलना चाहता हूं मेरे कश्मीरी पंड़त भाईयों और बहनों के जब मैं कश्मीर में पढ़ता था तो सबसे ज़्यादा वोट में यूरिस्टी में जब जीत के आता था तो कश्मीरी पंड़त मेरे सबसे ज़्यादा लड़की ये लड़कियां वोट देते था बहुत सारी लोगं को मालूम ने कि कश्मीर में लड़कियां हिंदुस्तान के मुकादले में सबसे ज्यादा जम्मों में ने कश्मीर जो सुकर मैं MSC कर रहा था तो साइंस में तकरिम 50% लड़कियां होती थी और आर्ट्स में 90% तो और आल ज्यादा लड़कियां पोस्ट ग्रिजुएशन पड़ती थी तो मैं जब यूनिवर्स्टी का एलेक्शन लड़ता था तो हमारे कश्मीरी पंड़त लड़के हूँ या लड़कियां सबसे ज्यादा वोट मुझे 100% मिलते थे मैं 99 भी नहीं को हूँ दोस्त हैं आज वो बिखरे हुए और जो बहुत अफसोस होता है जब मैं उनसे मिलता अपने क्लासमेट्स ये उनकश्मीरी मेरे भाई पंड़तों के नाम जिनके जो घर से बेकार हो गए उनकश्मीरी बेवाओं के जो बेवाएं हुई हैं और बच्चे होएं और जो वहां से बिशड़ गए हैं उनके लिए शेर अज़करता हूँ गुजर गया और ये हमारा जो आज मुदद खत्म हुई इसके लिए भी कह सकता हूँ गुजर गया वो जो छोटा सा एक फसाना था गुजर गया वो जो छोटा सा एक फसाना था फूल थे चमंत था आश्याना था गुजर गया वो जो छोटा सा एक फसाना था फूल थे चमंत था आश्याना था नपूच उजडे नशेमन की दास्ता गुजर गया नपूच उजडे नशेमन की दास्ता नपूच थे चार तिनके बगर नाम आश्याना तो था तो हम उस आश्टानियों को आप दोनों यहां बैठे हैं उसको फिर आश्टाना बनाए जो इस वकत उजड़ा हुआ है उसके लिए हम सब को प्रयास करना और मुझे जिसे मैंने बताया बहुत क्राम कर चुके हैं सेवा कर चुके हैं आश्रवाद सब का मिला है मैं यही को हूँगा दिल नाउमीद तो नहीं नाकाम ही तो है दिल नाउमीद तो नहीं नाकाम ही तो है लंबी है गम की शाम शाम ही तो है इतनी लंबी होगी सबीरा तो आई विंटर में जरा लंबी होती है तो लंबी है गम की शाम मगर शाम ही तो है सबीरा तो फिर आजाए और आखिर में ये को हूँगा चाहे हम याद यहां ना हूंगे लेकिन फिर उसके लिए को हूँगा बदलेगा न मेरे बाद भी मौजव गुफटगू बदलेगा न मेरे बाद भी मौजव गुफटगू मैं जा चुका हूँगा फिर भी तेरी मैफने में रहूँगा मानिये चेर्विन साब मैं आपका बहुंद बहुत धन्यवाद करता हूँ आपके साथ काम करने का मुझे आउसर मिला आप जब पार्टी के अधक्ष थे तब भी हमारी मुलाकात होती थी जब आप मंतरी बने तब भी बात होती थी जब यहां चेर्मेंट बनने से वाइस प्रेजिनट आप बनने से पहले आप पार्लिमेंटरी एफेर्स मिनिस्टर थे और मेहलोपी था तब भी हमारी समपर गहें लेकिन जिस तरह का आशरवाद जिस तरह का प्रेम जिस तरह का प्यार आपका चेर्मेंट के तोर पे मिला और कई दफ़ा टोका टोकी हुई और आपने कभी बुरा नहीं माना अलोपी के वकत में बड़ी बड़ी लंबी स्पीच हैं आपके हुई मेरी हुई खास करके राश्पती के अभी बाशन पर उसमें लंबी तक्रीर होती थी कभी हम कुछ अलोपी की जिमादारी करते थे नहीं खिलाफ नहीं दिया हमेशा भी आपने परसनल कंटेक्स को और पार्टी की जो जिमादारी है उसको दूर रख कभी एद हो दिवाली हो बर्डे हो उसमें बराबर आपने कभी भी कमीनी की फोन करने की सबसे पहले या तो मेरे पार्टी प्रेजिनेंट का आता था या आपका आता था दो आदमी का तो अनिवार हमरे परदान मंतरी और कॉंगर्स पे ज़रे जिस गान दी और आपने हमेशा बताया कि कभी अपनी स्टेट के आदमी सेंटिमेंटल हो जाता आदमी इमोशनल होता है और मेरे संपर्ग तो विपक्ष के साथ आज से नहीं जब पहली दफ़ा मैं M.O.S. बना था तब से लेकर आज तक क्यूंकि हम मिलके ही देश को चला सकते हैं लड़ाई करके गालियां दे करने के से हम अपने बात अपने भाशनों के जरीए कर सकते हैं मैं आपका बहुत दन्यवाद करता हूँ मैं मानिये डिप्टी चेर्मेंट साथ मेरे यहां हम बेंच मेट रहे वो हमेशा मुझे याद रहेगा बहुत सिंपल आदमी है स्ट्रीट फारवर्ड हैं कभी-कभी हम नाराज होते हैं स्ट्रीट फारवर्ड लेकिन स्ट्रीट फारवर्ड हमेशा वो लोग नाराज होते हैं और शर्ब पौर जी से लेकर और यादो जी से लेकर और सब हमारे लेडरों का तो मैं बहुत ही धन्यवाद सब सब लेफ राइट एंड सेंटर नाम क्यों कि कुछ लोगा तो बहुत सारे हमारे साथी नाराज होंगे तो चेर्मन साब से लेकर और अरदान मंतरी जी से लेकर मैं सेकर्टरी जनरल साब का कैसे और सेकर्टरेट का कैसे धन्यवाद कर सकता हूँ मुश्किल है करना क्योंकि इनका सयूग मिला बहुत हमेशा हर वक्त जब भी हमने कुछ चाहा इनफार्मेशन पार्लिमेंट की जा कॉर्डिनेशन के बारे में आप तक पहुंचने की बात की तो सेकरेटरी जनरल साबने और सेकरेटरी इतना हमें हमेशा हमारी मदद की है और आखिर का आखिर इस शेयर से मैं आप से विदाई लेता हूँ और इंशालला हम मिलते रहेंगे चाहे यहां नहीं मिलें लेकिन आगे एक दूसरे के पास आ जा सकते हैं नहीं आएगी मैं आप लोगों से बोल नहीं आएगी याद तो बरसों नहीं आएगी मगर जब याद आओगे तो बहुत याद आओगे जब आप मुख्यमंत्री थें मैं भी एक राज़े का मुख्यमंत्री के नाते काम करता था हमारी बहुत गहरी निकरता रही है उसकारतों में शायद ही कोई ऐसी घटना निमिल सकती है कि जबकि हम दोनों के बीच में कोई संपर्ख सेतु न रहा है एक बार गुजरात के यात्री क्योंकि जमुकेश्मिर में जाने वाले टूरिस्ट में गुजरात बहुत बड़ा नमबर रहता है और टर्रिस्टों ने पर हमला कर दिया करीब हाथ लोग शायद मारे गए सबसे पहले गुलाम नभी जे का मुझे फोन आया और वो फोन सिर्फ सुचना देने का नहीं है उनके आशू रुक नहीं रहे थे फोन पर उस समय प्रणों मुखर जी साब डिफेंस मिनिस्टर करें मैंने उनके फोन किया अगर अगर फोर्स का हवाई जहाज मिल जाए इंडेड़ बड़ी को लाने के लिए रात देर हो गई थी अगर मुखर जी सामने ठाल अप जिंता मत कीजिए मैं करता हो भी देकिन रात में फिर गुला मुखर जी का फोन आया वे एरपुट थे झाल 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 उन्हें मुझे फोन किया और जैसे अपने परिवार के सदस्य की चिंता करें बैसे चिंता पर सप्ता जिवन में आती रहती है लेकिन उसे कैसे पचाना मेरे लिए बड़ा बाहुपल था हूँ दूसरे दिन सुबह फोना आया तुम और दीजे सब लोग पहुंच गए इसलिए एक मित्र के रूप में गुलाम नभी जी को गटना और अनुभव के आधार पर मैं आधर करता हूँ खाल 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 खाल